आ गए हैं वापस मिलने दोबारा इन हैशटैग Yogipedia 11 राइमिंग। इस फटाफट न्यूज सेक्शन में आपका फिर से स्वागत है। वेल हेलो, मेरा नाम है योगी और हमारी मुलाकात बार-बार होगी। सबसे पहली न्यूज, Junior NTR को स्पॉट किया गया है मुंबई में और स्पेकुलेशंस है कि ये आए हैं War 2 के शूटिंग के लिए। साथ में बताया जा रहा है कि वो कुछ इंपॉर्टेंट सीक्वेंस शूट करने वाले हैं एंड ये चलेगा फॉर 10 डेज और साथ में होंगे Hrithik Roshan भी, जिनके साथ Junior NTR फिल्म्स के कुछ क्रूशियल सीन्स को शूट करेंगे। वैसे War 2 का बस तो टाइगर 3 के पोस्ट क्रेडिट सीन से ही शुरू हो गया था, जिसमें Hrithik Roshan को ब्रीफ दिया जा रहा है कि कैसे ये नया विलन डेंजरस हो सकता है, जिसके साथ लड़ने के लिए कबीर यानी कि Hrithik Roshan को अच्छा बुरा सब भूलना पड़ेगा और कहीं वो खुद ही ना उस नए विलन जैसा बन जाए। और जब ये स्पेकुलेशंस लगाए जा रहे हैं कि Junior NTR ही होंगे वो विलन, तो भाई साहब War 2 में ये फेस ऑफ देखने का मजा बहुत आने वाला है। अगली न्यूज, Salman Khan ने अपने इंस्टाग्राम पोस्ट पे सबको ईद की मुबारकबाद देते हुए कहा है कि इस साल ईद में मैदान और बड़े मियां छोटी मियां देख लो और अगले साल ईद में फैमिली मैन you know सीटियां बजती रहनी चाहिए। और अगले साल ईद में Sikander से आके मिलो, यानी हमारे Sallu Bhai ने कर दी है अपने अगले फिल्म की अनाउंसमेंट। यस, जैसे कि आप सबको पता ही है कि Salman Khan ऑलमोस्ट हमेशा ही ईद के मौके पर कोई ना कोई फिल्म रिलीज जरूर करते थे, लेकिन इस साल ऐसा नहीं हुआ। बट 2025 के लिए उन्होंने अभी से ईद की डेट की बुकिंग कर ली है। ये फिल्म प्रोड्यूस करने वाले हैं साजिद नाडियाडवाला और इसके डायरेक्टर होंगे ए आर मुरुगदोस, जो जाने जाते हैं उनकी कुछ सुपरहिट फिल्में जैसे कि गजनी, तुपक्की, हॉलीडे और सरकार के लिए। वैसे रिपोर्ट्स की माने तो Salman Khan विष्णुवर्धन की अपकमिंग फिल्म द बुल में भी दिखने वाले हैं और टाइगर वर्सेस पठान तो आपको पता ही है। अगली न्यूज, महात्मा Phule जी की आ रही है बायोपिक, जिसमें महात्मा Phule का रोल करने वाले हैं नन अदर दैन प्रतीक गांधी और उनके साथ होंगी पत्रलेखा इन सावित्रीबाई Phule रोल। अभी तो बस इसका एक मोशन पोस्टर ही रिलीज हुआ है और बाकी कोई भी डिटेल सामने नहीं आई है, but as per the news source इसका पोस्ट प्रोडक्शन वर्क चल रहा है। अगली न्यूज, बॉबी देओल और Junior NTR के बाद एक और बड़ा नाम हिस्सा बनने जा रहा है Yash राज फिल्म के Spy Universe का, और वो है नन अदर देन पापा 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 फ्रॉम एनिमल अनिल कपूर। अनिल कपूर होने वाले हैं रॉ चीफ के रोल में, but not only this movie, as per news source ये भी बताया जा रहा है कि अनिल कपूर ने लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट साइन किया है YRF के साथ और वो Spy Universe के ऑलमोस्ट सभी फिल्मों में नजर आने वाले हैं एज रॉ चीफ। अगली न्यूज की तरफ बढ़ते हैं। Thalapathy Vijay की GOAT यानी कि ग्रेटेस्ट ऑफ ऑल टाइम की रिलीज डेट आई है सामने और अब वो आएगी थिएटर्स में 5 सितंबर को। मेकर्स ने अपने ट्विटर अकाउंट से फिल्म का एक नया पोस्टर शेयर किया है और साथ में अनाउंसमेंट कर दी है इसकी रिलीज डेट। वैसे इस पोस्टर में Thalapathy Vijay सर का एक नया अवतार या लुक सामने आया है, जिसमें वो एक ओल्डर लुक में है और गौर से देखोगे so he is eyeing on some explosion. News की माने तो GOAT की टीम अभी रशिया में है और एक हाई ऑक्टेन एक्शन सीक्वेंस की शूटिंग करी जा रही है। ये एक साइंस एक्शन फिल्म होने वाली है जिसमें विजय सर के होने वाले हैं दो कैरेक्टर, I mean double role, एक यंगर एंड एक ओल्डर। वैसे आपको बता दूं कि GOAT के अलावा Thalapathy Vijay एक और अपकमिंग प्रोजेक्ट जिसका टाइटल अभी थलापति 16, अरे मां की सिटी। वैसे आपको बता दूं कि GOAT के अलावा Thalapathy Vijay एक और अपकमिंग प्रोजेक्ट जिसका टाइटल अभी थलपति 69 है उस पे काम करने वाले हैं और सैडली ये उनकी आखिरी फिल्म होने वाली है। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने और I think सबको पता ही है। Thalapathy Vijay ने ऑलरेडी 2026 के इलेक्शन के लिए अपना कैंडिडेचर अनाउंसमेंट कर दिया है और थलपति 69 विजय सर की फेयरवेल फिल्म होने वाली है। अगली न्यूज, जब से Ramayana की शूटिंग शुरू होने की अनाउंसमेंट हुई है तब से हर दिन कुछ ना कुछ अपडेट हमें मिल ही रहे हैं from the makers and co actors. हमने हमारे Yogipedia के लास्ट एपिसोड में आपको बताया था कि कैसे Ranbir Kapoor अपने रोल के लिए प्रिपेयर हो रहे हैं, अपनी फिटनेस और लुक पे काम कर रहे हैं और भाई साहब बजट, इसका बजट है पूरे 500 करोड़, जिसमें सिर्फ सेट बनाने के लिए 11 करोड़ लगा दिए हैं मेकर्स ने। तो फिर इस फिल्म में वीएफएक्स और सीजीआई तो टॉप नॉच होगा ही और शायद खर्चा भी दबा के होगा। रिसेंट न्यूज की माने तो Ranbir Kapoor ने बताया कि उनके कैरेक्टर को पोर्ट्रे करने के लिए कोई भी वीएफएक्स और सीजीआई यूज नहीं होगा। आदि पुरुष मतलब कि Ranbir Kapoor श्री राम जी के कैरेक्टर को निभाने के लिए लगने वाली मेहनत और उसके लिए लगने वाला जो मेकओवर होता है वो खुद ही करेंगे। <laughs> Adipurush again. Anyways, hats off है भाई इस बंदे के डेडिकेशन के लिए। पहले एनिमल के लिए वजन बढ़ाया और अब Ramayana के लिए वो कम करेंगे। आजकल के जमाने में जहां किसी भी कैरेक्टर को वीएफएक्स, एआई और सीजीआई के जरिए मस्कुलर या लीन <laughs> आदि पुरुष एनीवेज मस्कुलर या लीन, यंगर या ओल्डर दिखाया जा सकता है, वहीं पे नेचुरल लगने के लिए ये बंदा जैसे मेहनत कर रहा है ना, now this made him the next superstar of Indian film industry. और जहां इतनी मेहनत रणबीर कर ही रहे हैं तो रॉकिंग स्टार Yash कैसे पीछे रहे। Yash जो इस फिल्म में रावण का रोल निभाएंगे अब ऑफिशियली बन गए हैं Ramayana के को प्रोड्यूसर भी। Yash की company Monster Mind Creation and Namit Malhotra की production company Prime Focus Studios ने मिला लिए हैं हाथ और करेंगे को प्रोड्यूस Ramayana मूवी को। और ये कोलैबोरेशन इसलिए क्योंकि इस फिल्म के सिनेमैटिक एक्सपीरियंस को और एनहांस करना चाहते हैं ये लोग। लगे रहो team Ramayana, we also want to experience this epic saga through your vision. News खत्म, पैसा हजम। Yogipedia के एपिसोड्स आते रहेंगे। अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय।